पूर्वी लद्दाख की गलवान घाटी में सोमवार को चीन के साथ हुई झड़प में भारत के 20 सैनिक शहीद हो गए। चीन की सरकारी मीडिया ने चीनी सेना के हवाले से दावा किया है कि गलवान घाटी क्षेत्र पर उसकी संप्रभुता रही है और आरोप लगाया है कि भारतीय सैनिकों ने जानबूझकर उकसाने वाले हमले किए, जिसके कारण गंभीर संघर्ष हुआ और सैनिक हताहत हुए। चीन ने आरोप लगाया है कि भारतीय सैनिकों ने 15 जून को दो बार अवैध गतिविधियों के लिए सीमा रेखा लांघी और चीन के कर्मचारियों को उकसाया और उन पर हमले किए, जिसके कारण दोनों पक्ष के बीच गंभीर मारपीट हुई। साथ ही उसने भारतीय सेना के इस बयान का विरोध किया कि गलवान घाटी में तनाव कम करने की प्रक्रिया के दौरान सैनिकों के बीच हिंसक झड़प हुई। चीन के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता झाओ लिजियान ने सीमा पर भारतीय सैनिकों के शहीद होने की खबर के बारे में पूछे जाने पर कहा कि आप लोग सूचना दे रहे हैं, उसके बारे में मुझे जानकारी नहीं है। झाओ ने कहा कि हमारे सैनिकों की उच्च स्तरीय बैठक हुई थी और सीमा पर स्थिति को सामान्य बनाने के बारे में महत्वपूर्ण सहमति बनी थी, लेकिन आश्चर्यजनक रूप से 15 जून को भारतीय सैनिकों ने हमारी सहमति का गंभीर रूप से उल्लंघन किया और अवैध गतिविधियों के लिए दो बार सीमा रेखा लांघी। प्रवक्ता ने कहा कि हम एक बार फिर भारतीय पक्ष से कहते हैं कि सहमति का पालन करें, भारतीय अपनी सेना को कंट्रोल में रखे, अग्रिम मोर्चे के अपने सैनिकों पर कड़ाई से नियंत्रण करे और रेखा नहीं उलांघे, समस्या पैदा नहीं करे या एकतरफा कदम नहीं उठाए जिससे मामला जटिल बन जाए। झाओ ने कहा कि दोनों पक्ष वार्ता और विचार विमर्श के माध्यम से मुद्दे का समाधान, स्थिति को सामान्य बनाने के प्रयास पर सहमत हुए और सीमावर्ती क्षेत्र में शांति एवं सुरक्षा बनाए रखने पर रजामंद भी थे। फिलहाल इस खबर में इतना ही। आगे भी देश दुनिया की खबर के लिए जुड़े रहें जेड न्यूज़ के साथ। धन्यवाद।